Uncountable Noun हमेशा Singular होते हैं। Uncountable Noun हमेशा Singular होते हैं, यानी इन पे एस ई I S का इस्तेमाल नहीं होगा और वर्ब कैसी आएगी? Singular. तो जहां पे भी नाउन अनकाउंटेबल होता है उस पे एस ई I S नहीं लगता और वर्ब आती है Singular. हालांकि एक तरीका और है, ध्यान से सुनना। अगर एग्जामिनर इसके पहले लिख दे पार्ट्स ऑफ, इनमें से किसी भी शब्द के पहले तो लिख दे sets of, S E T S sets, parts of, sets of, वो लिख सकता है केक्स ऑफ, साबुन के जर्नली टुकड़ों को केक्स कहा जाता है। इस तरीके के शब्द लिख के ना इनको बहुवचन में बदला जा सकता है, पर इसका मतलब ये नहीं है कि इन शब्दों पे एस ई I S आएगा। उस केस में भी इनकी वर्ब प्लूरल हो जाएगी बस। तो अगर आप parts of, sets of, cakes of, pieces of ऐसा कुछ लिखते हो तो वर्ब प्लूरल हो जाएगी। अदरवाइज हर केस में वर्ब कैसी रहेगी? Singular रहेगी, क्योंकि ये सारे कैसे नाउन है? अनकाउंटेबल, तो एस ई I S का इस्तेमाल भी नहीं होगा।